नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Janki Fashion Boutique में। तो दोस्तों आज की वीडियो में आप सीखेंगे लहंगा blouse latkan बनाना। तो आजकल इस तरह के लटकन बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चले हुए हैं और काफ़ी सुंदर लगते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना न भूलें। आपका एक लाइक और शेयर मेरे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। लाइक और कमेंट के ज़रिए ही मुझे पता लगता है कि आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है। तो प्लीज़ लाइक कमेंट और शेयर करना न भूलें। और प्लीज़ आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो लटकन बनाने के लिए इस तरह से मैंने कपड़ा ले लिया है। इसकी चौड़ाई और लंबाई यहाँ पे साढ़े सात इंच रखी है। तो इस तरह हमें चकोर पीस कपड़ा ले लेना है। तो इसको सबसे पहले इस तरह से हम देखिए तिकोना बिछाएंगे एक बार, और फिर इसको एक बार फिर फोल्ड करेंगे इस तरह। इस तरह दो फोल्ड करके हमने इस तरह तिकोना बना लेना है। तो इस तरह बिछाने के बाद अब हमें देखिए पहले इस तरह सीधे ढाई इंच पर निशान लगाना है और ढाई इंच हमें इस कोने में भी लगाना है इस तरह से, और ढाई इंच हमें इस तरह इस कोने में भी लगाना है। अब इन निशानों को हम इस तरह से मिला लेंगे।
तो इस तरह निशान लगाने के बाद यहाँ पे हमें इसको इसी शेप में कटिंग कर लेना है। इस तरह कटिंग करने के बाद देखिए यहाँ पे हमें एक सर्कल के रूप में यहाँ पे कपड़ा मिल जाएगा। अब इसको हमें इसको फिर से इस तरह डबल करना है इस तरह से, और ये बंद हिस्सा इसका खोल लेना है। तो देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे दो पीस मिल जाएंगे। इस तरह बीच से कट करने के बाद ये देखिए ये भी हमारा सीधा हिस्सा है, तो इसको हमें इसके ऊपर इस तरह उल्टा रखना है। इस तरह रख के यहाँ हमें दो दो पॉइंट के हिसाब से पूरी गोलाई में सिलाई लगानी है। तो इस तरह यहाँ पे हमें सिलाई लगा लेनी है। इस तरह सिलाई लगाने के बाद अब यहाँ पे हमें गोलाई में इस तरह कट लगाने हैं। इस तरह कट लगाने के बाद इस तरह इसको हमें पलट लेना है। इस तरह पलट के इसके ऊपर से एक सिलाई और लगाएंगे।
तो इस तरह हमें यहाँ पे इसको तैयार करने के बाद अब हमें देखिए इस तरह छोटी छोटी डोरियाँ ले लेनी है। ये रेडीमेड गोल्डन डोरियाँ हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैंने छः इंच की ले रखी है, उसके बाद यहाँ पे साढ़े चार इंच की है और इसके बाद ये साढ़े तीन इंच की है। तो इस तरह से हमें यहाँ पे तीन डोरियाँ ले लेनी है। इन तीनों को इस तरह से आपस में यहाँ से बराबर मिलाते हुए अब बिल्कुल बीच पे रखेंगे इस तरह से हम इनको इस तरह रख के यहाँ पे इनमें सिलाई लगा लेंगे। इस तरह देखिए मैंने डोरियाँ बाहर को रखी हैं और मुंह इनका अंदर को रखा है। अब एक बड़ी डोरी ले लेंगे इस तरह से और इसको हमें इस तरह इसके ऊपर को रखना है। तो अब हमें यहाँ पे देखिए इस तरह से सिलाई लगानी है। देखिए ये डोरियाँ हमने इधर को रखी है, देखिए इस तरह से ये हमने इधर को रखी है। जो हमारी लंबी डोरी है वो हमने इस साइड को रखी है इस तरह से। अब हम सिलाई इस तरह से लगाएंगे, इसको डबल करके इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। इस तरह सिलाई लगाने के बाद अब इस देखिए अपनी लटकन को हम इस तरह पलट के इस तरह करेंगे तो यहाँ पे ये डोरी हमारी बाहर निकल आ जाएगी और ये डोरियाँ हमारी इस तरह अंदर से निकल के आएंगी। तो यहाँ पर हमारा देखिए लटकन इस तरह से बन के आ रहा है। तो यहाँ नीचे भी हमें इस तरह से ही लटकन बनाने हैं। ये हमने बड़े साइज का बनाया था, तो इसी तरह की हमें छोटी लटकनें बना लेनी है।
तो जिस तरह हमने बड़ी लटकन के लिए सर्कल वाला कपड़ा कट किया था उसी तरह से कट करके उसको हमें चार भाग में बांट लेना है। तो इस तरह के पैटर्न निकल के आएंगे।
ऐसे पैटर्न बना के यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है गोलाई वाले हिस्से में। इस तरह से सिलाई लगा के इसको भी हमें इस तरह पलट के देखिए इस तरह से पलट के यहाँ चारों तरफ से हमें सिलाई लगा लेनी है। सेम इसी तरह से बनाएंगे। इसका साइज बड़ा रहेगा तो इसका साइज हमारा छोटा रहेगा। छोटा बड़ा साइज आप अपने हिसाब से यहाँ रख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे बना लिया है। तो इसी तरह से हमें दो और बना लेने हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारी तीन डोरियाँ हैं तो तीन पैटर्न बना लेने हैं हमें इसी तरह से। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ तीनों पैटर्न तैयार कर लिए हैं। तो अब एक पैटर्न को उठाएंगे और एक डोरी को इस तरह उठाएंगे, इस तरह से डोरी रखेंगे और इस तरह से अपनी लटकन को डबल करके बिछाएंगे और यहाँ पे हमें सिलाई लगा लेनी है इस तरह से।
इस तरह सिलाई लगाने के बाद अब इसको भी हमें इस तरह से पलट लेना है और यहाँ पे हमारा लटकन तैयार हो जाएगा इस तरह बनके। तो सेम इसी तरह हम इन दोनों को भी, तो जैसे हमने ये वाला लटकन लगा लिया है इसी तरह हमें इन दोनों को भी यहाँ पे अटैच कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीनों लटकन लगा लिए हैं। तो यहाँ पे हमारा लटकन बनके तैयार हो चुके हैं। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे अपने लटकन दोनों तैयार कर लिए हैं। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो आप भी बनाइए, ट्राई कीजिए। कहीं पे कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। तो मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू, धन्यवाद।